हेलो स्टूडेंट्स, ये लिटरेरी टर्म्स का सिक्स वीडियो है। पिछले वीडियो का लिंक मैं इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालूंगा। आज हम 51 से लेकर 60 तक लिटरेरी टर्म्स करेंगे। तो शुरू करते हैं। ज़्यादातर लिटरेरी टर्म्स एमसीक्यू फॉर्मेट में होंगे। शुरू करते हैं। What is the definition of assonance in literary terms? मैंने कई एक सारी जो पोम्स आपको पढ़ाई हैं उसमें assonance आपको बतलाया है क्या होता है। जनरली ये लाइंस में मिलता है। तो इसमें सही आंसर क्या है देखिए आप, इसका सही आंसर है डी। में बहुत मिलेगा, रेपिटेशन ऑफ वावल साउंड। जब वावल साउंड जो हो एक लाइन में आपको मिले, assonance मीन्स जब दो या दो से ज़्यादा वर्ड एक ही लाइन में हो और उनमें वावल साउंड आए तो उसे assonance कहते हैं। ये जो assonance होती है साउंड, ये एक लाइन में मिलेगी, शुरुआत में मिल सकती है जो पास पास जो वर्ड होंगे, या फिर हो सकता है वो वर्ड्स एक ही लाइन में वो वर्ड होंगे। ये जो assonance होता है ये प्रोज में भी हमें देखने को मिलता है कई बार, और इनके द्वारा जो लिखने राइटर होते हैं वो स्पेसिफिक मूड जो होते हैं वो क्रिएट करते हैं। यहाँ पे एक लाइन है, इसमें आप assonance देखो, तीन वर्ड है assonance। शी सीम्स, सीम्स इसमें जो है assonance है, डबल ई आ रहा है, शी में भी लग रहा है, सीम्स है, ग्रीन है, डबल ई और बीम है। तो यहाँ पर जो है assonance है, वाउल साउंड इसमें हमें मिल रही है। तो assonance में वाउल साउंड एक लाइन में होती है। नेक्स्ट देखते हैं, which is a figure of speech in this line, I came, I saw, I conquered. कुछ अलग तरीके से लिखी हुई है, देखो इसे। इसका सही आंसर क्या होगा? asyndeton। भाई इसमें जो लाइन है आई केम, यहाँ पे क्या है, कोई वर्ड आना चाहिए था जो बीच में जोड़ता, conjunction, I came and I saw. जब हम कंजक्शन को नहीं लगाते, कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन होते हैं जो जब दो सेंटेंस को जोड़ते हैं, जब हम कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन को नहीं लगाते, ऐसे लिखते हुए चले आते हैं अपने इमोशंस को दिखाने के लिए जल्दी में, तो हम जो है asyndeton का यूज़ करते हैं। ये एक फिगर ऑफ स्पीच है जिसमें कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन जैसे एंड बहुत इंपॉर्टेंट है, और और बट का जो दो सेंटेंस को जोड़ते हैं उनका यूज़ नहीं करते, उनको छोड़ दिया जाता है। और asyndeton जो होता है जनरली literature में यूज़ करा जाता है, पोएट्री में, और स्पीच जो नेता वगैरह होते हैं या स्पीच जो होती है उसमें भी इसका इस्तेमाल करा जाता है। ये एक तरीके का अर्जेंसी बतलाती है, जैसे मैं गया और मैंने देखा, अब मैं और को छोड़ दूं, मैं गया मैंने देखा, ये जल्दी को बतला रहा है कि हम कोई चीज़ जल्दी कहना चाह रहे हैं। नेक्स्ट है, डायरेक्ट इसको आपको बतला रहा हूं मैं, अपोकपेटेड राइम। पहले इससे पहले देखते हैं, एक वर्ब है अपोकपेट, ये वर्ब है, इसका मतलब होता है to omit the final sound. जैसे एक वर्ड है, वर्ड की आप जो फाइनल साउंड हो, एक लास्ट का अल्फाबेट हटा दो, तो जो वर्ड बनकर आएगा, मीन्स मॉर्निंग है, कोई भी वर्ड है, अब हमें इसमें से राइम क्रिएट करनी है दूसरे वर्ड से। अब वो राइम क्रिएट करनी है, ये जी फालतू हो रहा है, तो क्या करा हमने, मॉर्न कर दिया, मॉर्निंग। अब ये मॉर्न हो गया, इसको जो प्रोनाउंसिएशन होगा मॉर्निंग नहीं रहा, ये मॉर्न हो गया। अब ये दूसरे वर्ड से जो है कॉर्न, इससे रिलेट हो जाएगा। मान लो पिछली लाइन में कॉर्न था, कॉर्न मॉर्न, तो जब हम लास्ट का जब सिलेबल होता है, मीन्स अल्फ़ाबेट हटा दें, तो उस, उसकी जो राइम होती है थोड़ी बदल जाती है, उसे हम जो है अपोक्पेटेड राइम कहते हैं। ये एक तरीके की राइम होती है, पोएटिक राइम होती है, जिसमें अमीजन हटा दिया जाता है सिलेबल को from the end of a word. जो वर्ड है, जैसे मॉर्निंग में से जी हटा दिया या I N G को हटा दें, तो उसमें लास्ट में से हटा दिया जाता है। जनरली ये जो करा जाता है, तो ये इसके द्वारा राइम स्कीम क्रिएट करी जाती है। मीन्स आपको राइम जो है दूसरे से मिलानी ही मिलानी है। और कोई गाना लिख रहे हो, गाने में राइम स्कीम मिलानी है पिछली लाइन से, तो क्या होगा कि गाने का जो बोल है उसको थोड़ा सा चेंज कर दो। आपने मॉर्निंग का मॉर्न कर दिया, अब पिछला वर्ड हो सकता है कॉर्न हो, तो उससे ये जो है फिट हो जाएगा। जैसे मॉर्न एग्जाम्पल है। नेक्स्ट देखते हैं 54, which of the following statements about the term Apocrypha इस, अब इसका आंसर देखिए, एपोक्रिफा क्या है इसका आंसर? इसका आंसर है B. It describes literary और artistic works whose authorship is unknown और अनसर्टेन। इसको मैं बतलाऊँगा, पहले इसके दो मतलब होते हैं। पहले देखते हैं इसका शुरुआत में क्या मतलब था एपोक्रिफा का। शुरुआत में इसका मतलब दूसरा था, जो बिब्लिकल बुक्स थी, तो बाइबल से रिलेटेड बहुत सारी बुक्स थी, ये वो बुक्स थी जो उसको शुरुआत में माना गया बहुत अच्छी हैं, इंस्पायर्ड, इनसे इंस्पिरेशन मिली, बहुत अच्छी हैं। लेकिन बाद में ये माना गया है कि ये थोड़ी सी जो है बोझिल सी हैं, इनको बाद में हटा दिया है। जो सेक्रेड कैनन थी बाइबल की, जो इतनी भी जो कैटलॉग थी उससे हटा दिया गया। और शुरुआत में जब माना गया तो ये माना गया कि बहुत कीमती हैं, अच्छी हैं। बाद में इनको बोझिल माना जाने लगा कि भाई इनमें कोई खास ऐसा है नहीं, और लास्ट में आके ना टोटली हटा दिया गया, एक्सक्लूड कर दिया गया। तो ये वो बुक्स होती थी जिन्हें शुरुआत में अच्छा माना गया, बाद में ये माना गया बेकार है और बाद में बिल्कुल हटा दिया गया। अब थोड़ा इसका मतलब बदल गया है, एपोक्रिफा का मतलब बदल गया है। एपोक्रिफा का मतलब होता है ऐसी बुक्स जिनका राइटर का डाउट होता है। बहुत सारे ऐसी बुक्स हैं जिनके राइटर के बारे में हमें नहीं पता होता है। जैसे माना जाता है कि इसका, जैसे शेक्सपियर के बारे में माना जाता है कि कई सारी वो शेक्सपियर हो भी सकता है राइटर और नहीं भी हो सकता। तो ये जो वर्क्स हैं इनको हम क्या कहेंगे, एपोक्रिफा। होमर के बहुत सारे वर्क्स हैं के बारे में माना जाता है कि होमर ने शायद वो नहीं लिखे, तो ये वर्क्स जो हैं ये एपोक्रिफा होते हैं जिनकी ऑथरशिप हमें ना पता हो। 55 एपलॉग। एपलॉग क्या होती है भाई? शॉर्ट स्टोरी होती है, या फिर कहें तो सिंपल से याद करना फेबल। फेबल मीन्स होता है नैतिक कहानी, मोरल लेसन। इसमें नैतिक कहानी मिलेगी, और ये जो नैतिक कहानी मिलेगी ये आपको एनिमल कैरेक्टर्स के द्वारा मिलेगी, जानवरों के। जैसे आपने कहानी पढ़ी हुई सबसे famous the story of tortoise and the hare, जो खरगोश और जो कछुए की कहानी थी। तो इसमें एक नैतिक कहानी है जिसके द्वारा बताया गया कि आलस्य से हमें दूर रहना चाहिए। एपलॉग जो होते हैं ये एक फेबल होती है जिसमें नैतिक कहानी को कहा जाता है। 56 अपॉलजी, बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है, यूज करा जाता है। पहले देखते हैं अपॉलजी एक नाउन है।
इसका मतलब होता है माफी नामा। इसका वर्ब होता है अपोलोजाइज। अपोलोजाइज होता है माफी मांगना। अपोलॉजी हो गया नाउन, माफी नामा। जब आप किसी गलती की वजह से या कुछ कहने की वजह से माफी मांगो तो उसे अपोलॉजी कहा जाता है। literature में इसका मतलब बदल जाता है। literature में खासकर क्रिटिसिज्म, जो आलोचनात्मक जो क्षेत्र होता है जिसमें राइटर क्रिटिसिज्म लिखते हैं, उसमें थोड़ा इसका मतलब बदल जाता है। इसमें क्या मतलब हो जाता है, जब कोई राइटर जस्टिफिकेशन करे अपने बिलीफ और एक्शंस का, तो उसमें को वो अपॉलजी का यूज़ करता है। यहाँ पे हम एग्जाम्पल लेंगे फिलिप सिडनी। फिलिप सिडनी ने एक वर्क लिखा था 1595 में, एन अपॉलजी फॉर पोएट्री। यहाँ पे वो जो पोएट्री है उसका पूरा उन्होंने नाम था अपॉलजी फॉर पोएट्री। इसमें जिक्र करते हैं कि जो पोएट्री है ये झूठ का पुलिंदा नहीं है। पहले पोएट्री के ऊपर तो अटैक करा गया कि पोएट्री जो बकवास है, कुछ नहीं है, लोगों को एक इमेजिनेशन में ले जाती है। सर फिलिप सिडनी ने जो बुक लिखी उसमें ये उन्होंने जो है जस्टिफिकेशन करा अपने बिलीफ का, अपने बिलीफ का जो उनका विश्वास था उसका जस्टिफिकेशन करा कि भाई पोएट्री जो है वो झूठ का पुलिंदा नहीं है। पोएट्री में जो अच्छी बातें होती हैं, हिस्टोरिकल तथ्य होते हैं, उन्हें भी सामने लाया जाता है और जो मन की छिपे हुए रहस्य हैं उन्हें सामने लाया जाता है। उन्होंने जस्टिफिकेशन करा। तो literature के क्षेत्र में अपॉलजी का मतलब होता है जब राइटर जस्टिफिकेशन करे अपने बिलीफ या अपने एक्शन का। जब जस्टिफिकेशन करा जाता है उसके लिए हम अपॉलजी का यूज़ करते हैं। सर फिलिप सिडनी ने इंग्लिश में पहली अपॉलजी फॉर पोएट्री लिखी थी, शैली ने भी अपॉलजी लिखी थी, लेकिन नाम उसका बदल दिया था। 57 अपोफिस, ये एक तरीके का रिटोरिकल डिवाइस है। रिटोरिकल होता है अलंकारिक, एक अलंकारिक डिवाइस है जिसमें स्पीकर जो होता है वो सब्जेक्ट लेकर आता है और बाद में उसको छोड़ने को कहता है। जैसे मैं कहता हूँ वो चोर है, अब कोई बात नहीं करेगा, वो चोर है, अब कोई बात नहीं करेगा। अब मैंने सब्जेक्ट को मैंने उठाया और फिर मैं ये भी कह रहा हूँ कि कोई बात नहीं करेगा, तो सब्जेक्ट को लेकर आया पहले मैं और फिर मैं डिनाई कर रहा हूँ कि इसके बारे में कोई बात नहीं करेगा। तो ये एक रिटोरिकल डिवाइस, एक अलंकारिक है जिसमें सब्जेक्ट को आप ब्रिंग अप लेकर आते हो और बाद में इसको डिनाई करते हो कि भाई कोई इसको उठाएगा नहीं। तो ये इस तरह के जो चीज़ें होती हैं अपोफिस, ये आपको पॉलिटिक्स में बहुत मिलेंगे। पॉलिटिक्स में क्या होता है, जो नेता पक्ष और विपक्ष के होते हैं वो जब एक दूसरे में कीचड़ उछालते हैं तो इस तरीके से उछालते हैं, दूसरे को जो है वो सच में ना लगे, जनता उसे ये भी नहीं लगे कि सच में, और कह भी दिया वो चोर है, भाई मुझे नहीं पता। अब ये जो चीज़ है चोर है कह भी दिया और मुझे नहीं पता, ये पॉलिटिक्स में बहुत जनरली देखने को मिलता है। दूसरा जो एक है वो मिलते जुलता है पैरालिप्सिस कहते हैं। यहाँ पे एक एग्जाम्पल है, I don't want to be rude, मैं रूखा नहीं होना चाहता, बट अब यहाँ पे छोड़ दिया, अब मीनिंग हमें कंप्लीट करना है, अब कुछ भी आप जोड़ दो, मैं रूखा नहीं होना चाहता लेकिन क्या करूँ वो ऐसा है। तो आप इसमें क्या एपोक्रिफा है, आपने एक सब्जेक्ट भी ले लिया, मैं रूखा नहीं होना चाहता, और फिर उसको मना कर रहे हो, ये एपोक्रिफा है। एपोक्रिफा में क्या होता है, जब हम इश्यू को उठाते हैं, क्लेम करते हैं, बाद में जो है कहते हैं कि भाई इसके बारे में कोई बात भी नहीं करेगा।
58, Aposiopesis, rhetorical device. What is aposiopesis as a rhetorical device? Answer देखिए क्या होगा। एपसायोप्सिस, इसका सही आंसर है C, deliberately leaving a sentence. जब सेंटेंस को छोड़ दिया जाता है इनकम्प्लीट, उसे हम एपसायोप्सिस कहते हैं। एपसायोप्सिस ये एक तरीके का सेंटेंस जो होता है इसमें बीच में छोड़ दिया जाता है। जैसे मैं यहाँ पे एक बोल रहा हूँ, अगर तुमने आके कहा तो, अब मैंने छोड़ दिया, तो मैं गुस्से में कह रहा हूँ, अब मैंने ये छोड़ दिया, अब जो सुनने वाला है वो अनुमान लगाएगा कि मैं क्या कर सकता हूँ। अगर तुमने आगे कहा तो मैं, तो मैं कुछ भी कर सकता हूँ। ये सेंटेंस जो होते हैं इसमें जो बोलने वाला वो बीच में छोड़ देता है, इनकम्प्लीट छोड़ देता है, और जो सुनने वाला है उससे अनुमान लगाता है कि वो क्या कहने वाला होगा। जो सेंटेंस छोड़ा जाता है उसको जनरली डैश के द्वारा या फिर एलिप्सिस डॉट के द्वारा छोड़ दिया जाता है। अच्छा, जब छोड़ा जाता है तो एक कारण जो होता है वो इमोशंस को जो होता है वो बाहर लाना होता है, गुस्से को दिखाना होता है, इस वजह से छोड़ दिया जाता है इनकम्प्लीट शॉक को, या फिर घृणा को दिखाना होता है। अगर तुमने ऐसा किया, अब मैं जो है, अब तुमने छोड़ दिया, अब सुनने वाला जो है वो अनुमान लगाएगा कि मैं क्या कर सकता हूँ। ये जो है एपसायोप्सिस होता है। यहाँ पे एक एग्जाम्पल है, if you ever talk to me like that again, अगर तुमने आगे इस तरह से बात करी, आई स्वेयर, मैं कसम खाता हूँ, आई विल, मैं, अब जो सुनने वाला अनुमान लगाएगा कि मैं क्या कर सकता हूँ, मैं तुम्हारा सर फोड़ दूंगा, मैं से सारे जो पैसे ले लूंगा, क्या कर सकता हूँ, ये जो सुनने वाला अनुमान लगाएगा। तो जब हम सेंटेंस को इनकम्प्लीट छोड़ देते हैं तो वो एपसायोप्सिस कहलाते हैं। इसमें एंगर, शॉक और डिस्गस्ट की भावना होती है। नाइन, एपथायोसिस क्या है इसका? देखिए ये एलिवेशन ऑफ अ पर्सन, ये अगर मैं कहूँ ना बहुत ज़्यादा आपको मिलेगा जब किसी पर्सन और चीज़ को जो है बहुत ज़्यादा एलिवेशन करा जाए। एक जैसे हम कहें रजनीकांत या अमिताभ बच्चन बॉलीवुड के एपथायोसिस हैं। हमने किसी व्यक्ति या वस्तु को बहुत ही उत्कर्ष, बहुत ही ऊंचे लेवल तक ले गए, मीन्स उसका देवीकरण कर दिया, मीन्स उस जैसा कोई है ही नहीं। तो ये जो एक उत्कर्ष सीमा होती है, कोई व्यक्ति हो सकता है, किसी क्षेत्र का वस्तु हो सकती है, या फिर कोई मूवमेंट भी हो सकती है जो अपनी चरम सीमा को देवीकरण, से हम एपथायोसिस कहते हैं। जनरली जो एपथायोसिस होता है ये हमें बहुत ज़्यादा किसी क्षेत्र के जो सबसे अच्छे व्यक्ति हैं उनके लिए ही मिलता है। ये किसी मूवमेंट के लिए भी हो सकता है। जैसे हम रेनेसा की बात करते हैं, रेनेसा पुनर्जागरण काल। अब पुनर्जागरण काल जो था, जब यूरोप में एक तरीके से कल्चरल मूवमेंट हो रही थी, तो उस समय की एक चरम सीमा थी जब यूरोप ने बहुत ज़्यादा तरक्की करी। तो हम कह सकते हैं रेनेसा जो है वो एपथायोसिस, एपथायोसिस था कल्चरल मूवमेंट का उस समय। एपथायोसिस के द्वारा जो होता है किसी पर्सन का ग्लोरिफिकेशन कराया जाता है, तारीफ करी जाती है व्यक्ति की, बहुत बड़ा चढ़ाकर करी जाती है। ये एपथायोसिस जो होता है कोई सेलिब्रिटी भी हो सकता है, पॉलिटिकल लीडर भी हो सकता है। जब आप उसका देवीकरण कर दो कि तुम जैसा तो कोई है ही नहीं, तुम इस फील्ड के एपथायोसिस हो, डॉयन हो।
सिक्सटी आर्केइज्म, आर साइलेंट है, आर्केइज्म। ये जो आर्केइज्म क्या होता है, जैसे मान लो आपने पुरानी कोई मूवी देखी, अब पुरानी मूवी जब कोई बनाएगा तो उसमें जो कॉस्ट्यूम होंगे वो पुराने होंगे, वो आज के ज़माने के तो वर्ड्स भी होंगे वो भी ऐसे होंगे जो अब यूज़ नहीं हो रहे होंगे, कई एक सारे संस्कृत के दूसरे वर्ड यूज़ होंगे। आर्केइज्म जो होता है, जब पुराने वर्ड्स का इस्तेमाल करा जाए, फ्रेजेस का, एक्सप्रेशन का, जिन्हें अब यूज़ नहीं करा जाता, ये जो चीज़ें इस्तेमाल करी जाती हैं पुरानी, ये राइटर के द्वारा करी जाती हैं एक पुरानी चीज़ का सेंस उत्पन्न करने के लिए, एंटीक्विटी का सेंस उत्पन्न दिखाना होता है किसी खास वर्क में, मीन्स उसे पुराना कोई हिस्टोरिकल वर्क लिखना है, अब वो हिस्टोरिकल वर्क लिखा तो पुरानी चीज़ों को दिखाएगा, क्या कहलाएगा, आर्केइज्म कहलाता है। आर्केइज्म जो होता है एक तरीके का आउटडेटेड स्टाइल है जो अब फॉलो नहीं करा जाता, आउटडेटेड स्टाइल है या तरीका है, इसे literature में इस्तेमाल करा जाता है। तो जब literature में किसी पुरानी चीज़ को आउटडेटेड स्टाइल, मैनर, लैंग्वेज का इस्तेमाल करा जाता है तो उसे हम आर्केइज्म कहते हैं। तो स्टूडेंट्स टेन लिटरेरी टर्म्स हो गए, ये सिक्स वीडियो, पिछले वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालूंगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, गुड बाय।